वर्ल्ड कप हारते ही virat kohli ने एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया है और इस डिसीजन की अब सभी तरफ चर्चा चल रही है। virat kohli की जो पार्टनरशिप लंबे समय से चल रही थी, इस पार्टनरशिप के तहत virat kohli ने सौ-सौ करोड़ की डील्स की है, उस पार्टनरशिप को virat kohli ने खत्म कर दिया है। इनफैक्ट इसी पार्टनरशिप के दौरान virat kohli और anushka sharma की भी मुलाकात हुई और आज anushka Virat की वाइफ है। मैं बात कर रही हूं virat kohli और उनके मैनेजर बंटी सचदेह की। बंटी सचदेह ने जब से virat kohli को मैनेज करना शुरू किया, इन दोनों ने मिलकर बड़ी-बड़ी ब्रांड्स के लिए एंडोर्समेंट्स किए। virat kohli ना सिर्फ एक बड़े पब्लिक फिगर बने, बल्कि उन्होंने काफी अच्छे ब्रांड डील्स भी किए, जिसमें प्यूमा की एक डील हुई थी जिसके तहत virat kohli ने 100 करोड़ रुपए कमाए थे। लंबे समय से ये पार्टनरशिप चल रही थी और इस पार्टनरशिप से जलन दूसरे प्लेयर्स तक को होती थी। इनफैक्ट कई बार ये भी आरोप लगा कि बंटी सचदेह Virat को ज्यादा फेवर करते हैं, इसीलिए दूसरे प्लेयर्स ने बंटी सचदेह को छोड़ दिया। इसमें केएल राहुल, शुभमन गिल, अजिंक्य रहाणे और तो और बंटी सचदेह के जीजा क्रिकेटर rohit sharma भी शामिल है, जो सब एक टाइम पर बंटी सचदेह के साथ थे, लेकिन उन्होंने बंटी सचदेह को छोड़ दिया क्योंकि बंटी सचदेह सबसे शानदार डील्स Virat को ही देते थे। कॉर्नर स्टोन कंपनी के तहत ये पार्टनरशिप थी। पिछले कुछ समय से ये कंपनी करण जौहर की धर्मा प्रोडक्शंस के अंदर काम कर रही थी, लेकिन virat kohli को सेपरेटली मैनेज कर रही थी। लेकिन अब 20 नवंबर को ही virat kohli ने इस पार्टनरशिप को खत्म किया है। जहां एक तरफ कई लोग ये सोचने पर मजबूर हो गए हैं कि आखिर वर्ल्ड कप हारते ही virat kohli ने सबसे पहला डिसीजन ये क्यों लिया, इतनी लंबी पार्टनरशिप क्यों छोड़ी, क्या इसका वर्ल्ड कप से कुछ लेना देना तो नहीं। वहीं कुछ लोगों का ये कहना है कि virat kohli ने बंटी सचदेह को छोड़ा सिर्फ और सिर्फ इसलिए है क्योंकि वो अपनी एक नई कंपनी शुरू कर रहे हैं। ये कंपनी ब्रांड्स को मैनेज करेगी, virat kohli और virat kohli जैसे कई प्लेयर्स के लिए ब्रांड्स लेकर आएगी। अब उन्हें किसी मैनेजर की जरूरत नहीं। इनफैक्ट virat kohli जल्द ही इस कंपनी का रजिस्ट्रेशन भी करवाने वाले हैं। तो virat kohli पूरी तरह से अपनी खुद की कंपनी पर ध्यान देना चाहते हैं, इसीलिए उन्होंने बंटी सचदेह के साथ डील तोड़ दी है। बंटी सचदेह की अगर बात करें तो virat kohli सबसे बड़े एथलीट थे उनके पास। हालांकि अभी भी पीवी सिंधु और सानिया मिर्जा जैसे एथलीट्स बंटी सचदेह के पास हैं।